Hello guys, welcome to university update. यहाँ मिलेगी आपको ड्यू के हर कोने कोने की अपडेट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको टाइमली मिल सके। गाइस, CUET PG 2024, जो भी बच्चे CUET PG 2024 दे चुके हैं एंड वो CSAS portal का वेट कर रहे हैं, DELHI UNIVERSITY में उनको एडमिशन लेना है, लेकिन उनके कम नंबर हैं। उनके नंबर हैं 100, 90, 80, 50, 40, 10, 20, लेकिन उनकी जिद है भाई कि DELHI UNIVERSITY में ही पढ़ना है तो पढ़ना है और कहीं पढ़ना ही नहीं है। तो गाइस उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी है एमए कोर्स और एमएससी कोर्स में। वो लोग, वो स्टूडेंट्स एमए और एमएससी कोर्स में कम नंबर होते हुए भी एडमिशन ले सकते हैं। मैं बताऊंगा कैसे, पूरी डिटेल में आप वीडियो समझना और एक एक चीज़ इसमें ध्यान से पूरी डिटेल में समझना, बिकॉज बहुत इंपॉर्टेंट है, आप समझो इस चीज़ को। और बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज आप इतने प्रॉब्लम में हो ना, सोचो उन बच्चों का जिनके पास मेरी वीडियो नहीं जा पाती और वो किसी एक्स वाई जेड यूट्यूबर की वीडियो देखते हैं और मिसगाइड हो जाते हैं। तो गाइस उन बच्चों के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ताकि मेरी आवाज़ हर घर तक पहुंच सके, हर बच्चे को पता चले कि आज भी एक यूट्यूबर है जो उनकी जेन्युइनली हेल्प करता है। तो सबसे पहले मैं आपको DELHI UNIVERSITY की वेबसाइट पे ले चलता हूँ, जो एडमिशन वाली वेबसाइट है। जैसा कि आपको पता होगा कि पीजी के जो फॉर्म्स हैं, पीजी के जो CSAS के फॉर्म्स हैं, Common Seat Allocatio के फॉर्म्स हैं, वो 25 अप्रैल से आ जाएंगे, ठीक है, ये आपको पता होगा। तो अब जैसे ही आप इस वेबसाइट पे आओगे, यहाँ पे देख सकते हो एक सेक्शन होगा एनसी वेब, ये NC web, N C W B E, ठीक है, इस पे क्लिक करना है। देखो ये क्या होता है ये भी बताता हूँ। एनसी वेब एडमिशन, देखो ये पीजी के थ्रू भी, थ्रू ही होते हैं, ठीक है, लेकिन इनमें किसी बच्चे के कम नंबर हो तो वो कोर्सेज में एडमिशन ले सकता है एमए और एमएससी कोर्स में। अब एनसी वेब में कौन-कौन से क्या होते हैं कोर्सेज और इसमें क्या-क्या आप, अ, के बारे में डिटेल दे देता हूँ। तो एनसी वेब होता है non collegiate women board, women education board, इसकी फुल फॉर्म है। ये एक्चुअली सिर्फ गर्ल्स के लिए है, ये गर्ल्स के लिए एडमिशन है बस, और गर्ल्स के लिए भी रिस्ट्रिक्शन है, ऐसा नहीं है सारे गर्ल्स के लिए है, सिर्फ जो गर्ल्स जो दिल्ली में रहती हैं, दिल्ली में रहने वाली गर्ल्स के लिए ये, ये एनसी वेब है, जिन, जिसमें आपको एलिजिबिलिटी मिलेगा, जि-, जो आप एलिजिबल होगे और आप कम नंबर पे भी इसमें एडमिशन ले पाओगे। अगर आप दिल्ली का निवास प्रमाण पत्र दिखा देते हो इन्हें कि मैं दिल्ली में रहती हूँ, तो आप ले सकते हो। तो ये एनसी वेब है, इसकी क्लासेस सैटरडे संडे लगती हैं, सिर्फ 2 दिन जाना होता है बस क्लासेस लेने, ठीक है। तो ये चीज़ है। ये अब क्या क्या और कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल होते हैं और क्या क्या एलिजिबिलिटी होती है वो बता देता हूँ। देखो इसके रूल्स में पहले ही लिखा हुआ है कि only female candidate from NCT, Of Delhi can apply. देखो सिर्फ फीमेल कैंडिडेट जो है वो दिल्ली की और वो दिल्ली की निवासी होनी चाहिए, वो अप्लाई कर सकते हैं इसमें, ठीक है। और आपको इसके लिए CSAS का पोर्टल लॉगिन करना बहुत ज़रूरी है, आपने लॉगिन किया होना चाहिए, ठीक है। और रजिस्टर आपको कर देना है। ये सारी चीज़ें करने के बाद और इसमें क्या-क्या, अ, कोर्सेज अवेलेबल होता है वो बता देता हूँ। देखो इसमें M A, M A course available है, M S C mathematics course available है, M A Arabic, M A Bengali, M A English, M A Hindi, M A history, M A Persian, M A philosophy, M A pol science, M A Punjabi, M A Sanskrit, M A Urdu. तो गाइज ये सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसकी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब रखना, ठीक है। मैं और भी अपडेट्स लाऊँगा जिसमें और भी बच्चों के लिए एडमिशन हो सकते हैं, जो ऐसा नहीं है कि सिर्फ, अ, दिल्ली के बच्चों के लिए, और भी अगर दिल्ली में, DELHI UNIVERSITY में चांसेस होंगे तो मैं उस पर भी वीडियोस लेके आऊँगा। तो गाइज ये चीज़ें हैं, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना भाई। तो देखो इसको सेलेक्ट कैसे करना है। अब फॉर एग्जाम्पल आपको, अ, कम नंबर हैं, आपके सौ में सौ से कम नंबर हैं पहले, तो आप कैसे लोगे उसको कोर्स को, वो बताने से पहले इसकी फ़ीस देख लो एक बार यार। फीस मैं भूल जाऊँगा नहीं तो दिमाग से निकल जाता है। फीस स्ट्रक्चर है इसकी पर सेमेस्टर छः हज़ार सात सत्तर रुपये, छः हज़ार सत्तर रुपये इसकी पर सेमेस्टर फीस है। एम ए और एम एस सी की दोनों की सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे
ये गाइस मेरा Telegram Group है, DELHI UNIVERSITY Reg & Sol, जो ऊपर नाम लिखा हुआ है ना, इसको आप जाके टेलीग्राम के सर्च बार में लिखोगे तो मेरा ग्रुप आ जाएगा सबसे टॉप पे, और ज्वाइन करके वहाँ मेरे से बात कर सकते हो आप।
बड़े सस्ते में आप एडमिशन ले सकते हो और बहुत कम नंबर में। अब इसको सेलेक्ट कैसे करना है, देखो अब फॉर एग्जांपल मैं लेके चलता हूँ इसमें से एम ए हिस्ट्री। मान लो मुझे एम ए हिस्ट्री मेरे को सूट करता है, मेरे कम नंबर आए हैं तो मैं अब एडजस्ट करने को तैयार हूँ कि मैं एम ए हिस्ट्री में एडमिशन ले लूँगा, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मैं ले लूँगी, ठीक है, हम अपने <laughs> हिसाब से ऐसे चलते हैं, तो इसमें मैं एडमिशन ले लूँगी, लेकिन कैसे मैं सेलेक्ट करूँगा उसे, कैसे सेलेक्ट सिलेक्शन होगा। देखो जो ये बी ओ आई है 2024 का, देखो यहाँ पे कौन-कौन से एम ए, ये एम ए देखो M A, M A history का जो कोर्स का बी ओ आई है, उसमें मैं यहाँ से एडमिशन जब पोर्टल खुलेगा तो उसमें मेरे को प्रेफरेंस फिल करनी होगी। तो प्रेफरेंस ये देखो एम ए हिस्ट्री कौन-कौन से कॉलेज कराते हैं, डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री कराता है north campus, department of history south campus, Daulat Ram college कराता है, हंसराज कॉलेज कराता है, हिंदू कॉलेज कराता है, इंद्रप्रस्थ कॉलेज कराता है, कमला नेहरू कॉलेज कराता है, जानकी देवी मेमोरियल कॉलेज कराता है, Kirorimal college, L, lady Shri Ram college of women's करवाता है, मिरांडा हाउस करवाता है, ये रा-, Rajdhani college, Ramjas college, Shri Guru Tegh Bahadur Khalsa college, Venky college कराता है, स्टीफेंस कॉलेज कराता है, जाकिर हुसैन। और एंड में एक पॉइंट मुझे मिलेगा एनसी वेब, ये देखो ये रहा।
यहाँ पे देखो एनसी वेब मिलेगा। मेरे को पता है मेरे कम नंबर हैं, तो मैं इसको प्रायोरिटी में रखूंगा, मैं इसको लिस्ट में, अपने लिस्ट में इंट्रोड्यूस जरूर करूंगा, क्योंकि मेरे कम नंबर हैं और मुझे ऊपर वाले कॉलेज में नहीं मिलेगा एडमिशन, क्योंकि कम नंबर है, Low Marks वाले बच्चा हूं ना मैं, लेकिन मुझे DELHI UNIVERSITY में ही पलना है। इससे क्या होगा, एनसी वेब में एडमिशन लेने से आपको इन्हीं कॉलेजेस में आपकी क्लासेस लगेंगी। आप कॉलेज के स्टूडेंट तो रहोगे ना उस कॉलेज के, लेकिन क्लासेस आपके इन्हीं कॉलेज में से लगेगी। कि एनसी वेब की जो क्लासेस होती है ना वो ऐसी ही लग जाती है इन्हीं कॉलेज में, ब्रांडा हाउस में दे देते हैं, रामजस में दे देते हैं, तो ऐसे वो लगा देते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, मुझे वहां पे पीजी पोर्टल में सेलेक्ट करना पड़ेगा एनसी वेब, तब जाके मुझे एनसी वेब में मिलेगा। अगर मेरे कम नंबर हैं तो गाइज ये बात ध्यान रखना। मैंने सोचा इस पे वीडियो बना दूं बिकॉज इस पे कोई बताने वाला नहीं होगा, एंड में किसी को ना पता होगा ना कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक बात ध्यान रखना कि एनसी वेब में सीट्स अवेलेबल होंगी, आपको कम नंबर पे भी एडमिशन मिल जाएगा पीजी कोर्सेज में, लेकिन सिर्फ लिमिटेड कोर्सेज में, जो कि आपके ये कोर्सेज हैं available program in NC web, M A, M M, M A, M S C mathematics और ये सारे कोर्सेज में आपको एडमिशन मिल जाएगा पीजी कोर्सेज में। तो गाइज यही कुछ था इस वीडियो में। इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। एक मेरा Telegram group है, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ के आप मुझसे बात कर सकते हैं। लेकिन एक्चुअली वहाँ पे हुआ क्या है कि बहुत सारे बच्चे आ गए हैं और मेरे से एक साथ कम से कम 200-300 बच्चे डाउट्स पूछने लगे। तो गाइस मैं एक काम करूंगा, एक यूट्यूब लाइव लेके सॉल्यूशन कर दूंगा, बट Telegram group ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको वहाँ अपडेट मिलती रहे। तो कैसे ज्वाइन करना है Telegram group, उसको भी डिटेल आपको बता देता हूँ।
ये गाइस हमारा Telegram group है, इसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर आपको कोई भी क्वेरी आ रही है डीयू के किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, आप इसको ज्वाइन करिए। एंड अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद Telegram group लोड नहीं होता तो क्योंकि इंडिया में टेलीग्राम ब्लॉक है, आप क्लिक करेंगे लिंक पे तो शायद लोड ना हो, तो एक काम करिएगा, टेलीग्राम इंस्टॉल करिए एंड उसके सर्च बार में लिखिए हमारे ग्रुप का नाम DELHI UNIVERSITY R E G N S O L। जो भी हमारी ग्रुप की पिक्चर लगी है आप टॉप पे देखेंगे, क्योंकि हमारा ग्रुप टॉप, टॉप में आ रहा है इस टाइम DELHI UNIVERSITY के, तो आप ज्वाइन करके क्वेरी पूछ सकते हैं अपनी वहाँ पे। अदर कोई क्वेरी होगी तो गाइस कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। एंड अगर यहाँ तक आपको वीडियो ज़रा सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो गाइस एक लाइक तो बनता है। एंड आपसे कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए या आपकी कोई इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.